दो छोटे बच्चों को सीने से चिपकाए हुए वह सो रही थी। गहरी नींद में होने के दौरान हाथ में कुछ काटने जैसा आभास हुआ। दूसरी और तीसरी बार काटे जाने से वह नींद से जाग गई। उसे एक काले रंग का बड़ा सांप घर से बाहर निकलता दिखाई दिया और वह वहीं गिर पड़ी।
मेडिकल में भर्ती किए जाने तक उसकी स्थिति बहुत गंभीर हो गई थी, लेकिन डॉक्टरों ने उसे बचाने के लिए पंद्रह दिन तक निरंतर प्रयास किए और जान बच गई। शुक्रवार को अस्पताल से घर जाते समय उसने डॉक्टरों को गले लगा लिया। दो बच्चों के लिए उसकी जान बचाने को लेकर वह डॉक्टरों के पैरों पर गिर गई। दिवाली में उसके घर के दरवाजे पर खुशियों के दीप रोशन हो गए। उस मां का नाम है तीस वर्षीय श्यामकला जगदीश माहुले। वह रामटेक तहसील के खामलापुरी की निवासी है। तेरह अक्टूबर को सुबह साढ़े तीन बजे श्यामकला अपने दो बच्चों को सीने से चिपकाए पलंग पर सो रही थी। इस दौरान उसे सांप ने काटा। उनके पति जगदीश उन्हें तत्काल रामटेक के ग्रामीण अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टरों ने महिला की जांच कर उसे इंजेक्शन देकर तत्काल nagpur के मेडिकल अस्पताल ले जाने की सलाह दी। मेडिकल पहुंचने पर उसे आईसीयू में भर्ती कर लिया गया। आईसीयू विभाग प्रमुख डॉक्टर मिलिंद व्यवहारे, डॉक्टर चांद के मार्गदर्शन में doctor Srijan Khandelwal, doctor Sajal Bansal, doctor Sneha, doctor Ruchi, doctor Riya आदि ने उसका इलाज किया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.